हम लोग पढ़ेंगे सोबराव के युद्ध 1846 ईस्वी के विशेष संदर्भ में सिख सैन्य प्रणाली। ठीक है मित्रों, ये है अपना यूनिट सात, यूनिट छः। इसमें हम लोग सबसे पहले सिख सैन्य पद्धति के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। सिख मत क्या है, सिख मत है क्या चीज़। ठीक है, चलिए, सिख मत जो है ये एक प्रकार का एक धार्मिक मत है जिसकी स्थापना पंद्रहवीं शताब्दी में गुरु नानक देव जी ने किया था। जो कि चूँकि ये एक धार्मिक मत था इसलिए सैन्य संगठन और लड़ाई भिड़ाई मारपीट से इससे का दूर दूर तक कोई नाता नहीं था। ठीक है, लेकिन परिवर्तित कैसे हुआ तो हम देख सकते हैं सैन्य संगठन में परिवर्तन का जो कारण था वो था मुगल शासक औरंगजेब की गैर मुस्लिमों के प्रति दमनकारी नीतियाँ। ठीक है, इसको सैन्य संगठन में परिवर्तित किसने किया? दसवें और अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह ने। ठीक है, और इन्होंने परिवर्तित क्यों किया? क्योंकि इनके पिता जो थे उनका नाम था गुरु तेग बहादुर, जो कि सिख मत के नौवें गुरु थे। उनकी हत्या औरंगजेब ने 1675 ईस्वी में कर दी थी। क्यों कर दी थी? क्योंकि कट्टर मुस्लिम शासक था वो और इस्लाम धर्म स्वीकार ना करने के कारण उसने हत्या कर दी। और यही अब देखते हैं कि औरंगजेब गैर मुस्लिमों के प्रति इतने कठोर नीति क्यों अपनाता था, कठोर इतनी सिद्धांत क्यों अपनाता था? क्योंकि वो चाहता था कि दुनिया पर सिर्फ मुसलमानों का ही राज्य रहे। उसने अपने जो है पूर्वजों की नीतियों को भूल गया कि किस तरह जो है अकबर ने, उसके बाद के शासकों ने हिंदुओं यानी राजपूतों के साथ अपना प्रेम व्यवहार बनाए रखते हुए जो है भारत पर शासन किया था। मित्रों, चाहे जो भी हो, एक प्रभावशाली व्यक्ति हो चाहे प्रभावशाली राजा हो, वो इस बात को भूल जाता है कि हमारा प्रभाव जो है सिर्फ हमारी लाइफ तक ही है। जबकि देखा जाए तो अकबर को भी इस बात का एहसास हो गया था कि अगर भारत पे राज करना है तो यहाँ के राजपूतों को मिलाकर ही चलना होगा। ठीक है, हालाँकि औरंगजेब ने जो गलतियाँ किया था वो इतिहास में उसकी कोई पहली गलती नहीं थी, इतिहास के विभिन्न सम्राटों की पहली गलती नहीं थी, क्योंकि एक सम्राट या एक प्रभावशाली व्यक्ति ये समझता है कि अगर वो प्रभाव में आ जाता है, उसके बाद अगर उसके अंदर अभिमान, अगर मद जागता है, उसका अहंकार जागता है, तो ये समझ लेता है कि हम जो कुछ भी करेंगे वो जो है सभी मान लेंगे या हम जो कुछ भी कर चाहते हैं वो कर सकते हैं। लेकिन मित्रों, इस बात को नहीं भूलना चाहिए कि वो भले ही कुछ करके चले जाएं, लेकिन कहते हैं ना कि चाहे जो कुछ भी वो करके चले जाएं, उसका खामियाजा अगर उनको नहीं तो उनके आने वाली पीढ़ियों को जरूर भुगतना पड़ता है। मित्रों, सिकंदर को ही अगर ले लीजिए, जो कि एक समय विश्व विजेता था, महान अत्याचारी भी था, ठीक है, अत्याचारी शासकों में विश्व विजेता भी माना जाता है उसको। लेकिन देखा जाए तो उसने जितना अत्याचार किया था, जो कुछ भी किया था, सिर्फ उसके जीवन काल तक हुआ था, लेकिन बाद में उसके उत्तराधियो उत्तराधिकारियों को कितनी दर्दनाक मौत दी गई उसको कोई नहीं कह सकता। अब यहीं पर हम देख सकते हैं, हालाँकि इतिहास पूरा आपके सामने है, औरंगजेब ने जो कुछ भी नीतियां अपनाया गैर मुस्लिमों के प्रति, भाई अकबर की नीतियों की बात आप छोड़ दीजिए, अकबर ने जिस तरह गैर मुस्लिमों के प्रति नीति अपनाई उसका ही एक प्रमाण था कि मुगल साम्राज्य काफ़ी शक्तिशाली बना रहा भारत में। ठीक है, भारत लगभग संपूर्ण भारत में मुगल साम्राज्य छाया रहा। बहुत से राजपूत राजा इसके अधीन थे, बहुत से राजपूतों ने मुगलों के साथ अपने वैवाहिक संबंध भी स्थापित कर लिए थे। ठीक है, लेकिन औरंगजेब ने जो कुछ भी किया, आने वाले उसकी बाद की पीढ़ियों को उसका भुगतना पड़ा। औरंगजेब का पुत्र शाह आलम, उसके बाद जो है आते आते बहादुर शाह जफर तक हम देखेंगे कि हिंदू मुस्लिमों में दूरियां भी बढ़ गई। और जो है शाह आलम को आप ले लीजिए, अंत में हुआ क्या, मुगल साम्राज्य को मराठों की दया पर जीने के लिए मजबूर होना पड़ा, कहीं सिखों की दया पर, कहीं मराठों की दया पर। ये कंडीशन हो गई थी औरंगजेब। मित्रों, इस बात को हम कभी-कभी समझने का प्रयास नहीं करते कि हम जैसे कहते हैं ना, हम जो कुछ भी करेंगे आने वाले अगर हम नहीं भुगतेंगे तो आने वाली हमारी पीढ़ियां उसको भुगतेंगी। मित्रों, आज के समय में हम देखते हैं अगर हम कोई प्रभावशाली पद प्राप्त कर लेते हैं, मान के चलिए हम डीएम बन गए, कलेक्टर बन गए, मुख्यमंत्री बन गए, कुछ भी बन गए, ठीक है, तो जब तक हमारे अंदर जो है हमारी पावर है, हमारे अंदर कुछ हमारा धर्म है, जैसे कहते हैं ना तप से राज्य और राज्य से नर्क, यानी तप से मिला हुआ राज्य भी नर्क का कारण बन सकता है। मित्रों, वही कंडीशन होगी जैसे रत्नाकर डाकू, जिसे आज हम वाल्मीकि के नाम से जानते हैं, जिन्होंने रामायण की रचना की है, उनसे भी जब उन्होंने भी जब प्रारंभिक जीवन उनका भी एक डाकुओं का ही था, लेकिन वही बात है ना कि पाप कर्म या तो खुद भुगतेंगे, परिवार वाले भुगतेंगे, वो बात की बात है, अगर उसकी कमाई खाते रहेंगे तब। और हम लोग भी उम्मीद करते हैं, चाहे जिस पद पर हों, हम प्रयास करते हैं कि अपने बच्चों को इतनी सारी दौलत लाकर बना कर दे दें, चाहे जिसको लूट कर, चाहे जिसको खसोट कर लाकर इतना इकट्ठा कर दें कि उनको जो है कई पीढ़ियों तक तो उनके लिए ज़रूरत, उनकी ज़रूरत पूरी होती रहे। लेकिन मित्रों, हम ये भूल जाते हैं कि पाप की कमाई अंत में अपने ही परिवार, अपने ही जो है आने वाली संतानों के विनाश का कारण बनती है। आप उदाहरण में दूर मत जाइए, आप देखेंगे जो है महमूद गजनवी को आप ले लीजिए, कहाँ से आया था? गजनी से आया था, अफगानिस्तान से आया था, कितना भारत को लूट कर वो ले गया। अब उसको आप देख लीजिए, उस समय गजनवी की स्थिति क्या थी, उसके पास पावर थी, भारत को लूटा, मंदिरों को लूटा, मंदिरों में मूर्तियों को तोड़ा, लेकिन उसकी कोई मेहनत की कमाई नहीं थी मित्रों, वो दूसरों की तलवार के दम पर कमाई थी। आज की कंडीशन क्या है आप देख रहे हैं वहाँ पर, आज की कंडीशन आप देख रहे हैं। पहले के आप महमूद गजनवी को आप देखिए और आज आप जो है अफगानिस्तान की स्थिति आप देख रहे हैं, तालिबान भारी है, अपने अपनों को ही खा रहे हैं। यानी जिस तरह की कमाई उन्होंने खाया आने वाली पीढ़ियों में, उसी का परिणाम उनको भुगतना पड़ रहा है। अंग्रेजों को ही आप देख लीजिए, एक समय था कि संपूर्ण विश्व पर राज कर रहे थे, अमेरिका जैसा राष्ट्र भी जो है अंग्रेजों का गुलाम हुआ करता था। लेकिन आज अंग्रेज जो है, कंडीशन क्या हो गई ब्रिटेन की, हम ये मानते हैं कि पूरी शक्ति उनकी क्षीण नहीं हुई, लेकिन जिस तरह की कमाई थी द्वितीय विश्व युद्ध में लगभग हर तरह से अमेरिका की दया पर जीने के लिए मजबूर हो गया था ब्रिटेन। अगर शायद अमेरिका ने अब साथ नहीं दिया होता तो वही द्वितीय विश्व युद्ध में ब्रिटेन नेस्तनाबूत हो गया होता जर्मनी और जापान के हाथों। ठीक है, हम ये मानते हैं कि जैसे भी हम कमाएंगे हमारा साम्राज्य कुछ दिनों तक चलेगा, लेकिन उसके बाद उसका कितना दर्दनाक अंत होगा, हमारे आने वाली पीढ़ियों की कितनी दर्दनाक हत्याएं होंगी, इसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते। ये सब भविष्य की गर्त में ही छुपा होता है। लेकिन फिर भी इतिहास हम लोग इसीलिए पढ़ते हैं कि जो कुछ भी गलतियां हमारे पूर्वजों ने, विश्व के महान राजाओं ने, महान व्यक्तियों ने जो कुछ भी गलतियां की हैं, उस गलतियों को हम ना दोहराएं, क्योंकि उनकी गलतियों का परिणाम उनको मिल चुका होता है और उसको हम इतिहास में पढ़ चुके होते हैं। ठीक है, तो सैन्य इतिहास भी हम इसीलिए पढ़ते हैं। तो ठीक है मित्रों, हम उधर ना ले जाकर अब हम लोग आ जाते हैं अपने चैप्टर पर। ठीक है, चलिए, सैन्य संगठन में परिवर्तित किया इसे दसवें एवं अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह ने, क्योंकि इन्होंने दस अंतिम इनको क्यों कहा जाता है, इसके बाद इन्होंने गुरु प्रथा को ही समाप्त कर दिया, क्योंकि इनको मालूम था कि आने वाले समय में अगर ये सैनिक के रूप में अगर हम इनको संगठित कर रहे हैं तो आने वाले समय में ऐसा ना हो कि गुरु पद के लिए ये आपस में लड़ जाएं। बिल्कुल हो सकता था, लड़ाई हो सकती थी, क्योंकि गुरु पद गुरु बनने के लिए जो है आपस में एक दूसरे की हत्या कर सकते थे। जब एक व्यक्ति, एक राजा या कई राजकुमार राज्य के लिए जो है अपने परिवार वालों की हत्या कर सकते हैं, अपने भाइयों की हत्या कर सकते हैं, तो गुरु जैसे महत्वपूर्ण पद के लिए हत्याएं क्यों नहीं कर सकते, क्योंकि वहां पर गुरु ही सर्वश्रेष्ठ होता था। ठीक है, तो अंतिम गुरु इन्होंने कहा। उसके बाद गुरु मानने की परंपरा इन्होंने अपने पवित्र ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहब को ही इन्होंने दे दिया। तो सिखों का जो पवित्र ग्रंथ है, आज सबसे बड़ा गुरु जो है उस पवित्र ग्रंथ को दे दिया गया है, इसीलिए लिखा जाता है गुरु ग्रंथ साहिब।
ठीक है, चलिए 1675 में नौवें गुरु तेग बहादुर की हत्या औरंगजेब ने की थी और इन्होंने जो सैन्य संगठन बनाया गुरु गोविंद सिंह जी ने, उसको नाम दिया था खालसा सेनाएं। ठीक है, खालसा सेनाएं। और इन्होंने एक संस्कार किया था, पाहुल संस्कार जिसे कहा जाता है। इन्होंने सिखों के लिए पांच वस्तुएं रखना अनिवार्य कर दिया था और वे पांच वस्तुएं हैं केस, कड़ा, कंघा, कृपाण, कच्छ, यानी ये पांच चीजें सिखों को रखने अनिवार्य कर दिया था। और 1708 में गुरु गोविंद सिंह की भी मृत्यु हो गई। हालांकि शुरुआत का समय था, सिख साम्राज्य, सिख शक्ति बहुत अधिक नहीं थी, लेकिन उसके बाद के समय में जो है सिख शक्ति धीरे धीरे यही फिर बढ़ने लगी। और गुरु गोविंद सिंह जी की मृत्यु के बाद जो खालसा सेनाएं थी उनका दायित्व बंदा बैरागी पर आ पड़ा और गुरु गोविंद सिंह के समय तक ही खालसा सेनाओं की संख्या लगभग 8000 हो गए थे, जिसमें जो है पैदल एवं घुड़सवारों की संख्या थी, यानी पैदल और घुड़सवारों की संख्या 8000 हो गई थी। और थोड़े ही समय में बंदा बैरागी द्वारा एक बहुत बड़े क्षेत्रों पर अधिकार कर लिया, यानी बहुत बड़े क्षेत्र पर अधिकार किया गया, यानी बंदा बैरागी ने भी अपने क्षेत्र को आगे बढ़ाया। थोड़े ही समय में शीघ्र ही बंदा बैरागी जो है प्रसिद्ध भी हो गया और 1716 में बंदा बैरागी की भी मृत्यु हो गई। और बंदा बैरागी की मृत्यु के बाद सिख सेना कई जत्थों जिसे मिफ, कई छोटी छोटी टुकड़ियां जिसे जत्था या मिफ्ल कहा जाता है, उसमें बट गई। ठीक है, मिफ्ल जो है एक प्रकार से अरबी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है बराबर का अधिकार प्राप्त, अर्थात मिफ्ल और या जत्थे जो होते थे ये एक दूसरे से ना तो कोई कम होता था, ना छोटा होता था, ना बड़ा होता था, ना जातियों में बटा हुआ था, ये होता था एक बराबर। जो भी है, जो भी है किसी हर प्रकार की दृष्टि से जो भी सिख हैं, जो भी सिख जत्थे हैं या मिफ्लें हैं, एक बराबर हैं। अर्थात इस तरह इनका अर्थ रखा गया ताकि एक दूसरे में छोटे बड़े को लेकर तनाव ना पैदा हो, तलवारें ना चलें आपस में। ठीक है, और प्रत्येक मिफ्ल की अपनी छोटी छोटी रियासतें भी थी। सिख मिफ्लें नादिर शाह और अब्दाली पर भी छापामार आक्रमण किया करते थे उस समय, क्योंकि ये दोनों तो ये सब तो बाद में आए मित्रों। जैसे देखा जाए अब्दाली कब आया था? सत्रह सौ इकसठ में इसने जो है पानीपत का पर आक्रमण किया था, पानीपत का तृतीय युद्ध लड़ा था। तो इसका मतलब कि उसके पहले भी जो है भारत में वो आ चुका था। तो उसके पहले जो सिख मिफ्लों की सेना थी इन सब पर भी छोटे छोटे, क्योंकि सेनाएं छोटी थीं और छोटी सेनाओं द्वारा बड़ी सेनाओं से लड़ने के लिए कौन सा आक्रमण किया जाता है? छापामार युद्ध या गुरिल्ला युद्ध। ठीक है, चलिए और सभी सिख सैनिक समान उद्देश्यों हेतु युद्ध करते थे। प्रत्येक जत्थे या मिसल का एक सरदार होता था, जिसे जत्थेदार या मिसलदार कहा जाता था। और सत्रह सौ पैंसठ में पंजाब पर अधिकार करके सभी मिसलों ने आपस में बांट लिया और उस समय कुल मिसलों की संख्या थी बारह। मित्रों, अब हम यहाँ पर थोड़ा सा अध्ययन करेंगे मिसलों की जो संख्या बारह थी, इनकी शक्ति कितनी थी और इनका संस्थापक कौन था। ठीक है, तो देख सकते हैं मिसलों की शक्ति। अब हम इसमें देख आगे हम लोग पढ़ेंगे मिसल का नाम, सैन्य शक्ति, क्योंकि इनके पास घुड़सवारों की ही सैन्य शक्ति हम इसमें देखेंगे देखेंगे क्योंकि गुरिल्ला युद्ध के लिए अधिकतम जो जरूरी होती थी सेना की, वो घुड़सवार सैनिक ही होते थे। इनका संस्थापक कौन होता था, अब देखते हैं। पहले नंबर पर हैं भंगी मिफ्ल। भंगी मिफ्ल की सैन्य शक्ति दस हजार घुड़सवारों की थी। इनके संस्थापक थे जफा सिंह जाट। दूसरा नंबर है रमगढ़िया मिफ्ल। इनकी सैन्य शक्ति तीन हजार घुड़सवारों की थी। संस्थापक हैं खुशहाल सिंह जाट। अगला है कन्हैया मिफ्ल। कन्हैया मिफ्ल की शक्ति आठ हजार घुड़सवारों की थी। इनके संस्थापक अमर सिंह थे। अगला है नक्कई। इनकी सैन्य शक्ति दो हजार घुड़सवारों की। संस्थापक थे हीरा सिंह। अगला है आहलूवालिया। आहलूवालिया की इनकी सैन्य शक्ति तीन हजार घुड़सवारों की। संस्थापक थे जस्सा सिंह। इसी तरह डालीवाल, सैन्य शक्ति पचहत्तर सौ, संस्थापक गुलाब सिंह। अगला है निशानिया, सैन्य शक्ति बारह हजार। इसके संस्थापक थे संत सिंह और मोहर सिंह नाम कर दो सिखों ने इसकी स्थापना किया था। आठवां नंबर है सिंहपुरिया। इनकी स्थापना सॉरी इनकी शक्ति थी पच्चीस सौ घुड़सवारों की। इनके संस्थापक थे कपूर सिंह। अगला है करुण सिंघिया। इनकी सैन्य शक्ति थी बारह सौ। इनके संस्थापक थे करुण सिंह। नाम ही इन्होंने अपना रख दिया था, अपने नाम पर ही उसका नाम रख दिया था मिसल का, करुण सिंघिया। दसवां नंबर है शहीद। इनकी सैन्य शक्ति थी दो हजार घुड़सवारों की। इनकी स्थापना की थी गुरु गोबिंद सिंह के झंडे तले शहीदों की संतानों द्वारा इनकी स्थापना की गई थी। ठीक है, एक प्रकार से ये जो है कंबाइंड। अगला है फुलकिया। फुलकिया, इनकी सैन्य शक्ति थी पाँच हजार। इनके स्थापना किया था फूल सिंह ने। अगला अंतिम है फुकर चकिया। इनकी शक्ति थी पच्चीस सौ। इनके संस्थापक थे चरत सिंह। मित्रों, वीडियो लंबा ना हो जाए, हालांकि इसमें हम थोड़ा सा कहानी कुछ ज़्यादा ही बता दिए आपको, इसलिए इसमें बहुत ज़्यादा आपको नहीं पढ़ा पाए हैं, लेकिन वो भी ये भी जाननी चाहिए। और मित्रों, हम उम्मीद करते हैं चाहे जैसे भी हो, अगर हम ये मानते हैं कि औरंगजेब अत्याचारी था, सिकंदर अत्याचारी था, महमूद गजनवी अत्याचारी था, तो उन सब का परिणाम भी हम लोगों के सामने ही है भाई। इसलिए हम लोग भी, हम लोगों का भी ये प्रयास यही होना चाहिए, हम चाहे जिस पद पर रहें अपने कार्य को ईमानदारी से करें, चाहे जो भी हो।
दुनिया में कोई किसी का नहीं है, चाहे अपना हो चाहे पराया हो। अर्थात जो भी कार्य करें ईमानदारी से करें, लूट खसोट कर अपने बच्चों के लिए, क्योंकि दुनिया में ना तो कोई किसी का है ना तो कोई रहेगा, ना आप हमेशा बने रहने वाले हो। यहाँ पर आप मरने के बाद फिर अपने पाप को लेकर तो आप चले जाओगे। यहाँ वही है, पाप आप भुगतोगे, आपकी कमाई बच्चे भुगतेंगे। चलिए पढ़िए लिखिए, मस्त रहिए, खुश रहिए मित्रों, ईमानदारी पूर्वक काम करिए।